तो चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका इजी लर्निंग की एक नई वीडियो में। इस वीडियो में दोस्तों हम शुरू करेंगे HISTORY का sample paper नंबर फाइव। मैं आपको चार sample paper करा चुका हूँ, लास्ट में प्लेलिस्ट की लिंक दे दूँगा, वहाँ से देख लीजिएगा जिसने भी नहीं देखे हैं। बिना किसी देरी के हम शुरू करेंगे बच्चों वीडियो को। पहली, पहला क्वेश्चन है हमारा, अबुल फजल ने अकबर के रजाइम में जो सोवरेनिटी और जस्टिस को किस तरीके से दिखाया। तो सबसे पहले समझिए बच्चों, हम सिर्फ पॉइंट्स पॉइंट डिस्कस करेंगे। सोवरेनिटी को कैसे समझाया? उसने कहा कि जो एम्परर होता है, एम्परर अपनी जनता की चार चीज़ों की रक्षा करेगा। पहला पॉइंट, जिसमें लाइफ, प्रॉपर्टी, उनका सम्मान और उनका फेथ, ये चार चीज़ होंगी। दूसरा पॉइंट, इसके बदले में वो क्या डिमांड करेगा जनता से कि जनता उसकी बात को माने, यानी ओबीडियंस और लॉयल्टी और शेयर ऑफ रिसोर्सेज, ये चीज़ उसने डिमांड करी। और जितने भी जो सोवरेन्स होंगे, ये माना जाएगा कि ये उन्हें जो ये पावर मिल रही है राजा को, ये डिवाइन गाइडेंस के थ्रू मिल रही है, यानी भगवान के थ्रू, देवी थ्रू ये पावर मिली है जनता को प्रोटेक्ट करने की। इसके बाद आता है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की जस्टिस को किस तरीके से दिखाया। तो अबुल फजल ने इस जस्टिस के कॉन्सेप्ट को बताने के लिए दिखा लिखा है किताब में कि अकबर के रजाइम में अलग अलग सिंबल्स यूज़ किए जाते थे जिससे जस्टिस दिखाई जाती थी, जिसमें सबसे पॉपुलर सिंबल था एक गाय, मतलब सॉरी, एक लैम्ब, मेमना और एक शेर एक ही जगह पे पानी पी रहे हैं। ठीक है, ये दिखा रहा है कि वहाँ पे इतना जस्टिस, इतना हार्मनी है लोगों के बीच में कि पावरफुल और वीकर सेक्शन एक साथ रह रहे हैं हार्मनी के साथ। अगला क्वेश्चन है कि अबुल फजल या अकबर ने फतेहपुर सीकरी क्यों बसाई? तो फतेहपुर सीकरी बसाने के लिए एक सबसे बड़ा कारण था, ये आगरा के पास में बसाई गई, ऐसी सड़क पे बसाई गई जो कि अजमेर जाने वाली सड़क थी, क्योंकि इनका चिश्ती के साथ बहुत अच्छा कनेक्शन था। यहाँ पे कौन से आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट किए गए? तो दो आर्किटेक्चरल डेवलपमेंट किए गए। यहाँ पर इन्होंने शेख मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह बनवाई। दूसरा, यहाँ पर जब इन्होंने गुजरात विजय करी थी तो बुलंद दरवाज़ा बनवाया था। ठीक है, इसके बाद आते हैं अगले कॉन्सेप्ट पे, कॉर्निश क्या है, चहर तस्लीम क्या है और शब्बे बारात क्या है। देखो, कॉर्निश और चहर तस्लीम सैल्यूटेशन के तरीके हैं। कॉर्निश क्या होता है? कॉर्निश में जो राइट हैंड होता है, राइट हैंड को अपने सर पे रखकर सर को राजा के सामने झुकाना होता है। और चहर तस्लीम क्या है, जिसमें अपने राइट हैंड को उल्टा करके ज़मीन पर रखना है, घुटने के बल बैठना है, हल्के हल्के करके अपने हाथ को उठाना है और खुद खड़े होते जाना है। ठीक है, ये दोनों सैल्यूटेशन के तरीके हैं। शब्बे बारात के बारे में आप मुझे कमेंट में बताओगे कि शब्बे बारात क्या होता है। नेक्स्ट है रोमांटिसिज्म क्या है और स्पेशल रेफरेंस विलियम हॉज के द्वारा दो, दो पेंटिंग। तो बच्चों बहुत कम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तैयार भी मत कीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, रोमांटिसिज्म एक थॉट है, एक आइडिया है जिसमें नेचर को, नेचर की पावर को, उसकी मैग्निफिकेंस को बढ़ा के दिखा, एडमायर किया जाता है, बढ़ा चढ़ा के दिखाया जाता है। अगर हम दो पेंटिंग की बात करें विलियम हॉज की, तो इसमें पहली पेंटिंग थी जो कि राजमहल हिल विलेज हिल्स की थी। ठीक है, दूसरी पेंटिंग थी जो कि जंगल टेरिटरी की थी। ठीक है, दो पेंटिंग्स थी जिसमें रोमांटिसिज्म को दिखाया गया किस तरीके से वहाँ की ज़मीन है, कैसे वहाँ पे पेड़ पौधे हैं, इरेगुलरिटी किस तरीके की है, रफनेस कैसी है, इन सबको दिखाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है खिलाफत मूवमेंट क्या है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को साथ, इसके साथ क्यों जोड़ा? देखो, खिलाफत मूवमेंट खलीफा की पावर को रिस्टोर करने के लिए चलाया गया मूवमेंट है, जिसको लीड करा था मोहम्मद मोहम्मद अली और शौकत अली, दो भाइयों ने। पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया। महात्मा गांधी ने नॉन कॉपरेशन को इससे क्यों जोड़ा? तो महात्मा गांधी को ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी लगी जिसमें हिंदू मुस्लिम दोनों को एक ही अम्ब्रेला के अंडर में यूनाइट किया जा सकता था। इससे हिंदू मुस्लिम दोनों मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ते, नॉन कॉपरेट करते, जिससे अंग्रेज़ों के शासन को ख़त्म किया जा सकता था। इसीलिए गांधी जी ने खिलाफत मूवमेंट के साथ में नॉन कॉपरेशन को जोड़ने का सोचा। चलिए सेक्शन बी की तरफ बढ़ते हैं, एल ए क्यूज़ है। अब आते हैं पहाड़ियाँ के सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल लाइफ के बारे में जानेंगे। तो बच्चों मैं सिर्फ आपको हेडिंग्स बताता हूँ, उन हेडिंग्स को तैयार कीजिएगा। अगर हमसे पहाड़ियों की इकोनॉमिक लाइफ पूछी जाएगी तो तीन पॉइंट में बता सकते हैं। स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर करते थे, फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल किया करते थे, तीसरा जंगलों से फॉडर लाया करते थे अपने कैटल्स के लिए। ये हो गई इकोनॉमिक लाइफ। पॉलिटिकल लाइफ में भी तीन पॉइंट लिख लेना। पहला, हटमेंट्स में रहा करते थे और मैंगो ट्री के नीचे रेस्ट किया करते थे। दूसरा पॉइंट, इनके ऊपर मतलब ज़मीन पे कोई इंडिविजुअल ऑनर प्रॉपर्टी पर ऑनरशिप राइट नहीं थे, ठीक है, प्रॉपर्टी पे कोई ऑनरशिप राइट नहीं हुआ करते थे, सबकी जो ज़मीन थी वो सबकी मानी जाती थी। इसके अलावा तीसरा, किसी भी बाहरी व्यक्ति को अपने साथ मिलाते नहीं थे, इंट्रूजन नहीं करते थे, ठीक है। और चौथा पॉइंट अगर ऐड करना चाहो तो कर देना कि जो चीफ हुआ करता था वो जितने भी डिस्प्यूट्स हैं उन्हें रिजॉल्व करेगा। पॉलिटिकल लाइफ में चले जाएं तो पहाड़िया लोग प्लेन्स पे सेटल्ड एग्रीकल्चरलिस्ट लोगों पर रेड मारा करते थे। खासतौर पे ये रेड तब मारी जाती थी जिस साल फसल बर्बाद होती थी। दूसरी बात कि ये लोग क्या करते थे, नेगोशिएट करा करते थे एग्रीकल्चरिस्ट के साथ में कि तुम हमें ये सामान दो, बदले में हम तुम्हारे ऊपर रेड नहीं डालेंगे। तीसरा, ज़मींदार से ये पैसे लिया करते थे, है ना, शांति बनाए रखने के लिए। चौथा, जो ट्रेडर्स हुआ करते थे, ट्रेडर्स यहाँ से अगर पास होके जाएंगे तो उनकी सेफ्टी बनाए रखने के लिए ट्रेडर्स से भी ये पैसे लिया करते थे, स्मॉल अमाउंट लिया करते थे। पैसे हो गया, सामान हो गया, जो भी चीज़ है। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the revolt of 1857 was led by the rulers from different state, की अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग रूलर्स के द्वारा लिया गया। ये कह रहा है कि ये जो इनिशियल रिलक्टेंस था, मतलब जो राजा वगैरह थे या जिन्होंने लीड करा वो शुरू में मना करना चाह रहे थे कि हम नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी उन्हें एक्सेप्ट करना पड़ गया। तो ऐसा क्यों हुआ, तो इसको समझते हैं, इसको भी पॉइंट से समझेंगे। सबसे पहला पॉइंट समझेंगे दिल्ली को लेकर। दिल्ली में बहादुर शाह जफर ने लीड करा, उन्होंने पहले शुरू में मना करा, लेकिन उन्हें क्यों राज़ी होना पड़ा, उसका पहला रीज़न है जो सिपाही थे रेड फोर्ट में रश कर गए। दूसरा, उन सिपाहियों ने जो फोर्ट के एटिकेट्स थे कि राजा के सामने किस तरीके से सैल्यूट करा है, उन सब तक को नहीं अपनाया। तीसरा, राजा के सामने कोई चॉइस नहीं रही कि उसको अपना नाम ही इसमें देना पड़ गया।
ठीक है, तो ये हो गया दिल्ली की बात। अब आते हैं कानपुर में। कानपुर में नाना साहिब थे। नाना साहिब के सामने कोई चॉइस नहीं छोड़ी सिपाहियों ने। ये बाजीराव पेशवा के सक्सेसर थे सेकंड के, इनके सामने कोई चॉइस नहीं थी, इसलिए इन्हें रिवॉल्ट का लीडर बनना पड़ा। तीसरा, अगर हम झांसी में चले जाएँ तो झांसी की रानी में जो वहाँ पे जो लोगों का पॉपुलर प्रेशर था, है ना, लोग चाहते थे कि ये लीड करें, तो उस पॉपुलर प्रेशर की वजह से झांसी की रानी को लीड करना पड़ गया। अब हम चौथी जगह चले जाते हैं अवध। अवध में मजबूरी थी कि अवध की ज़मीन को नवाब छीन लिया गया था और नवाब वाजिद अली शाह को निकाल दिया गया था। इस वजह से वहाँ पर जो यंग रूलर थे बिरजिस कादिर, उनको लीडर बनाया गया। लेकिन लीड किसने करा? उनकी मम्मी मुमताज़ महल ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि 1857 के रिवोल्ट के कारण क्या थे। आप इनमें से छः कारण कोई से भी समझा सकते हो। सबसे पहला था र्यूमर्स। ठीक है, पहला र्यूमर था कि आ, वो जो बुलेट थी उसके ऊपर गाय भैंस की चर्बी का वो ग्रीस लगा हुआ था। दूसरा था कि गाय भैंस और सुअर की हड्डियों का चूरा बनाकर बांटा जा रहा है आटे में मिलाकर, है ना। दूसरा कारण बनाओगे, पहला तो हो गया रूमर, दूसरा हो गया प्रोफेसी। प्रोफेसी मतलब होता है भविष्यवाणी। ये कहा गया कि 1757 के जो प्लासी के युद्ध के सौ साल बाद पूरा अंग्रेज शासन का वो ख़त्म हो जाएगा, तो वो प्रोफेसी भी इसके पीछे एक कारण थी। तीसरा कारण अगर हम देखें तो क्रिश्चियन मिशनरीज थी, उनकी एक्टिविटीज़ कि वो कितनी तेज़ी से लोगों को कन्वर्ट करके क्रिश्चियनिटी में बदल रहे थे। चौथा कारण जो लॉर्ड वेलेजली की सब्सिडरी अलायंस, इसकी वजह से भी हुआ। पांचवा कारण लॉर्ड डलहौजी की एनेक्सेशन पॉलिसी। छठा कारण कि जो नवाब वगैरह हुआ करते थे इन्हें निकाल दिया गया, जिसकी वजह से कोर्ट वगैरह ख़त्म कर दी गई, कल्चर ख़त्म कर दिया गया। अगला कारण नेक्स्ट रीज़न देखोगे तो जितने भी ऑफिशियल्स थे कोर्ट बंद होने की वजह से उनकी जॉब चली गई थी। अगला कारण देखोगे तो सिपाही, सबसे मेन कारण तो सिपाही का डिसकंटेंट था कि जो सिपाही लोग थे उनके साथ में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, रिलेशन बदल गए थे, गाली वगैरह दी जाती थी उन्हें, है ना, ये सब कारण थे। अगला क्वेश्चन पे जाते हैं, इनमें से कौन सी डोमिनेंट वॉइसेज हैं कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की, यानी किन किन का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा। तो 300 मेंबर थे लगभग कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, लेकिन कुछ ही मेंबर ऐसे थे जिनकी वॉइस काफ़ी डोमिनेंट रही, जिसमें पहले हो गए पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनको समझाना और इनके अंडर में लिखना ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन इन्होंने बताया। दूसरा नाम लिखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल, इन्होंने रिकनसाइल करने का काम करा उन सभी अपोजिट व्यूज़ को जो कि भारत में से जुड़ना नहीं चाह रहे थे या जो अलग अलग तरीके के व्यूज़ रखते थे, उन्हें जोड़ने का काम करा। तीसरा नाम होगा राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के हेड थे और इनका ये मेन काम था कि हर एक व्यक्ति को बोलने का इक्वल चांस देंगे। चौथा व्यक्ति का अगर नाम देखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये कांग्रेस के नहीं थे लेकिन ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड के रूप में इनकी इंपॉर्टेंट वॉइस रही थी, इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। पांचवा नाम देखेंगे तो इनके अलावा दो और लॉयर थे, के एम मुंशी और अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर। ठीक है, इन लोगों ने क्या करा था, इन लोगों ने भी अपने काफ़ी क्रूशियल इनपुट्स दिए थे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में। नेक्स्ट नाम अगर आप देखोगे तो बी एन राव का मिलेगा। बी एन राव ने कई पॉलिटिकल सिस्टम्स को रीड करा और उसके बेसिस पर इंडिया में किस तरीके से लिखा जाना चाहिए, ये सब चीज़ें बात की। ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को कैसे बनाया जाए, तो इन्होंने कहा कई एक तरीके से सलाहकार रहे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चॉइस में है कि making the Indian constitution was a result of debate, discussion and declaration among nationalist leaders and experts. Explain in the context of statement of the making of constitution. ये बताना है कि किस तरीके से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो बना था। तो अगर हम देखें तो तीन साल के लगभग डिबेट्स वगैरह चली जिसके बेसिस पर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा गया। इस कॉन्स्टिट्यूशन में अगर हम देखें तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में वो क्या थे। सबसे पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाना था वो कैबिनेट मिशन प्लान जो 1946 में हुआ था उसके अकॉर्डिंग लिखना था। दूसरा पॉइंट, मुस्लिम लीग ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को बॉयकॉट कर दिया। तीसरा पॉइंट, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में मेजोरिटी मेंबर्स कांग्रेस के थे, लगभग 82% मेंबर्स कांग्रेस के थे। चौथा पॉइंट, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की प्रेसिडेंटशिप थी वो राजेंद्र प्रसाद जी को, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को दी गई। नेक्स्ट पॉइंट, पाँच चार हो गए, पाँचवा पॉइंट देखेंगे तो जो जनता थी यानी पब्लिक इन्फ्लुएंस था, ओपिनियंस थे, इसने भी कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में काफ़ी ज़्यादा प्रभाव दिया, इन्फ्लुएंस किया। नेक्स्ट पॉइंट, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की चेयरमैनशिप में ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई जिसमें 50 से ज़्यादा देशों के कॉन्स्टिट्यूशंस को पढ़कर भारत के एक संविधान को बनाया गया। नेक्स्ट पॉइंट कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ और सिर्फ दूसरे देशों की जगह से कॉपी नहीं की गई चीज़ें, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट के बेसिस पर कौन सी चीज़ एप्लीकेबल है कौन सी नहीं, इस बेसिस पर उसे कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा गया। जैसे कि अगर हम देखें तो फंडामेंटल राइट्स अमेरिका से लिए गए, ठीक है। इसके अलावा बाकी चीज़ें लिख सकते हो आप अपने हिसाब से, आ, लेकिन इतने पॉइंट्स काफ़ी सफिशिएंट रहेंगे। तो इस हिसाब से हमारे L A Qs, S A Qs हो गए बच्चों। आपको मैं सोर्स बेस्ड क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो और इसके आंसर खुद से ट्राई करना देने के। बच्चों इन्हीं में से एक ना एक आपको मिल जाएगा, खासतौर पे ये वाला tomorrow we shall break the salt tax law, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, स्क्रीनशॉट ले लो, इसके क्वेश्चंस करने की कोशिश करना। मैं आपको मैप कराता हूँ, मैप देखिए दो नंबर का मैप आएगा, मैं आपको पूरी मैप की वीडियो बत-, बता चुका हूँ। वीडियो के लास्ट में आपको मैप की लिंक भी दे दूंगा, मैप वाली वीडियो की, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। हमसे दो चीज़ें पूछ रहा है, सबसे पहले कर रहा है कि बताओ, आइडेंटिफाई करो ये ए पॉइंट है जहाँ से गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया था। तो बच्चों गांधी जी ने दांडी मार्च शुरू किया था अपने साबरमती आश्रम से। तो पॉइंट नंबर ए को साबरमती मत लिख देना कि साबरमती है, साबरमती नहीं है, जगह का नाम है अलाह, वो अहमदाबाद, अहमदाबाद में साबरमती आश्रम था, ठीक है। दूसरा कह रहा है कि हमें पॉलिटिकल मैप में या तो सिंध दिखाओ, तो सिंध तो ये रीज़न हो गया सिंध वाला, ठीक है। और कह रहा है दिल्ली दिखाओ, तो दिल्ली ये हो गया हमारा हरियाणा, और इसमें छोटा सा गोला होगा यहाँ पर, ठीक है, दिल्ली हो जाएगा यहाँ पर, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के बीच में छोटा सा गोला। तो ये हो गया बच्चों आपका मैप कंप्लीट। अगर आपको समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। जिसने भी अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले sample paper में बहुत ही जल्द, तब तक पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए।